अगली खबर है रीवा जिले में Bikers Gang के खौफ का। रीवा जिले में इन दिनों Bikers Gang का आतंक छाया हुआ है। पलक झपकते ही जहां चैन स्नैचिंग की वारदात को ये अंजाम दे रहे हैं, वहीं मोबाइल नकदी छीन कर फरार भी हो जाते हैं। इतना ही नहीं, इनके द्वारा कई बार गोलीबारी भी की गई है। लगातार घटित हो रही घटनाओं ने जहां पुलिस की नींद हराम कर दी है, वहीं आमजन भी भयभीत हैं। लगातार हो रही घटनाओं के बाद पुलिस प्रशासन की नींद खुल गई है और पुलिस अधीक्षक ने आनन फानन में एक टीम गठित कर इस गिरोह को पकड़ने का निर्देश दिया था, जिसके बाद पुलिस ने 3 आरोपियों को गिरफ्तार किया, जिनसे 3 पिस्टल बरामद हुई थी। पुलिस ने पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है। आइए आपको दिखाते हैं कंट्रोल रूम में खुलासा करते हुए पुलिस अधिकारियों ने क्या जानकारी दी है।
7 को इसी सितंबर में एक बाइकर गैंग है जो करैया में जाकर के अपने साथी जो जेल में था उसके साथ पैसे के हिसाब किताब को लेकर उसके साथ जान से मारने की नीयत से अपने साथियों के साथ फायर किया, वहाँ मारपीट की और वहाँ से फरार हो गए। जाते समय उसने उसके चाचा को भी, निहाल सिंह, उसके चाचा को भी जो ज्ञानी सिंह थे उनको भी मारपीट किया, उनको भी चोट लगी। दोनों की तरफ से इनके खिलाफ जो है 147, 148, 149, 307, 294, 323, 506 का प्रकरण पंजीबद्ध किया गया और लगातार पुलिस उनकी तलाश करती रही। ये अपने साथ जो है माउज़र लिए हुए थे और माउज़र से फायर किया था। पुलिस ने इनको जो है गिरफ्तार किया है और गिरफ्तार करने के बाद इनसे जो है 3 अलग अलग लोगों से माउज़र और उनके साथ बड़ी संख्या में जो है कारतूस बरामद किए गए हैं। इनसे पूछताछ की गई है। अन्य जो इनके साथी हैं उनको तलाशने के लिए अलग से टीम रवाना है, जो जल्दी ही पुलिस की गिरफ्त में रहेंगे और उनके विरुद्ध भी वैधानिक कार्रवाई की जा करके न्यायालय पेश किया जाएगा। अभी एक माउज़र जो है, जो गैंग लीडर लकी सिंह उर्फ मेंटल, ये अपने साथियों के साथ जो हमला करने गया था और उनके साथ गए हर्षित सिंह, निहाल दुबे, इनको गिरफ्तार किया गया है और उनके कब्जे से एक एक पिस्टल और जिंदा और यूज़ किए हुए कारतूस के खोखे बरामद किए गए हैं। पुलिस लगातार जो है ऐसे गिरोहों पर नकेल कसने के लिए ऑपरेशन क्लीन चला रही है और निरंतर ये कार्रवाई होगी, जिसकी सूचना आपको हम समय समय पर देंगे। धन्यवाद।